हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, आप सभी के लिए एसएससी स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की तरफ से नई भर्तियों को लेकर बहुत ही बड़ी गुड न्यूज़ आ चुकी है। इस वीडियो में हम बात करेंगे एसएससी की नई भर्तियों के बारे में, जहां पर आप सभी के लिए भर्तियों के कंप्लीट नोटिफिकेशन और आवेदन करने के लिए लिंक भी एक्टिवेट कर दिए गए हैं। आप सभी लोग आने वाली सात मई दो हज़ार चौबीस तक घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन के माध्यम से इन भर्तियों के लिए आवेदन कर पाएंगे। दोस्तों, आपको बता दें, इसके अंदर आपको टोटल तीन हज़ार सात सौ बारह पोस्टें मिलेंगी, जहां पे अलग-अलग पोस्ट नेम है, जैसे कि डीईओ यानी डाटा एंट्री ऑपरेटर, जेएसए यानी जूनियर सेक्रेटरिएट असिस्टेंट और एलडीसी यानी लोअर डिवीजन क्लर्क। यहाँ पर आपका टेन प्लस टू यानी दसवीं और बारहवीं पास होना कंपलसरी है। अगर आप लोग टेन ट्वेल्थ पास आउट हैं तो आवेदन कर पाएंगे। एसएससी की इन पदों पर आपको अच्छी खासी सैलरी मिलेगी, जो कि इक्यासी हज़ार सौ रुपये तक रहेगी। अठारह से लेकर के बत्तीस साल का कोई भी कैंडिडेट इन पदों पर आवेदन कर पाएगा। आगे इस वीडियो में आवेदन करने के प्रोसेस के बारे में कंप्लीट नोटिफिकेशन को ओपन करेंगे। आप सभी से रिक्वेस्ट रहेगी इस वीडियो को अभी के अभी लाइक कर दें और आगे आने वाली वीडियो की अपडेट को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को जरूर ऑन करें। आइए चलते हैं आज के अपने main topic official website plus notification पर। तो दोस्तों, आपको आवेदन करने का, नोटिफिकेशन डाउनलोड करने का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। आप सभी क्लिक करके इस पेज पे आ सकते हैं। सबसे पहला काम करिएगा, व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन करिएगा और उसके बाद हो सके तो व्हाट्सएप चैनल और टेलीग्राम ग्रुप को जरूर ज्वाइन करें। आप लोग यहां पर देख सकते हैं एसएससी स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की तरफ से रिक्रूटमेंट है और यहां पर आपको रिक्रूटमेंट दो हज़ार चौबीस देखने को मिलेंगी। अधिक जानकारी के लिए आप सभी गूगल पर जाकर टाइप कर सकते हैं W W W dot Nokari Khabar dot com, आपको हमारी वेबसाइट मिल जाएगी। उसके बाद इंपॉर्टेंट डेट्स की बात कर लेते हैं तो आवेदन आपके आठ चार दो हज़ार चौबीस यानी आठ अप्रैल से ऑलरेडी शुरू हो चुके हैं, जिसकी आखिरी डेट है सात मई दो हज़ार चौबीस की। अच्छा खासा समय है आपके पास। अप्लीकेशन फ़ी की बात करें तो जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस के लिए हंड्रेड रुपीज़ और S C S T P H बिल्कुल फ्री में आवेदन कर पाएंगे। इसके बाद है आपकी एज, जो कि कम से कम अठारह और अधिक से अधिक सत्ताईस साल की रखी गई है। इसके अलावा आपको government के नियम के अनुसार छूट मिलेगी, जो कि एस सी एस टी के लिए पाँच और ओबीसी के लिए तीन सालों की रखी जाती है। इसके बाद है आपकी वैकेंसी डिटेल।
टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज की बात करें तो आपको 3712 पदों पर ये भर्तियां देखने को मिलेंगी। इसके अंदर टोटल चार तरह की पोस्टें हैं। पहली तो आपको एलडीसी लोअर डिवीज़न क्लर्क की पोस्टें मिलेंगी, दूसरी जेएसए जूनियर सेक्रेटरिएट असिस्टेंट की, तीसरी डीईओ डाटा एंट्री ऑपरेटर की और आखिरी में data entry operator grade first की पोस्टें भी यहाँ पर शामिल है। इसके बाद है आपकी eligibility, ten twelfth pass out हैं तो आप सभी इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। Who can apply, कौन-कौन आवेदन कर सकता है, तो ऑल इंडिया लेवल की job है। आप सभी भारत के किसी भी राज्य से मेल और फीमेल, महिला और पुरुष दोनों कैटेगरी के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। टुडे टॉप job लिस्ट की बात करें तो आज की नई नौकरियों की जानकारी यहां पर ऐड कर दी गई है। क्लिक here की बटन पर क्लिक करके आप लोग जानकारी को देख सकते हैं। इसके बाद हम बात करते हैं एसएससी सीएचएसएल की तरफ से जो वैकेंसीज है उनके लिए आपको सैलरी क्या मिलेगी। मिनिमम आपको जो सैलरी मिलेगी पच्चीस हज़ार पाँच सौ और मैक्सिमम जो आपकी सैलरी रहेगी वो इक्यासी हज़ार सौ रुपये तक जाएगी। इसके बाद है सिलेक्शन प्रोसीजर। एसएससी की किसी भी वैकेंसी को देखें उसके अंदर आपका एग्ज़ाम होता है और फाइनल आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का प्रोसेस होता है। कैसे अप्लाई करेंगे उसके बारे में यहाँ पे जानकारी आपको दी गई है। इसके बाद आपको मिलेगा इम्पोर्टेंट लिंक का सेक्शन। यहाँ पर आने के बाद आप लोग डायरेक्ट अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन उससे पहले रिकमेंडेड है एक बार Notification को डाउनलोड कर लें। क्लिक here की बटन पे क्लिक करेंगे और आपका Notification कुछ ही समय में पीडीएफ रीडर की सहायता से ओपन हो जाएगा। देखिए यहाँ पे आपको जानकारी दी गई है। अगर आप यहाँ पे देखेंगे नोटिस है और यहाँ पे combined higher secondary tenth plus two level examination है 2024 के लिए। आवेदन वही है सेम डेट 8 अप्रैल से 7 मई 2024 की। इसके अलावा आपका शेड्यूल किया गया जो यहाँ पे टायर फर्स्ट का एग्ज़ाम है वो जून जुलाई 2024 में, और जो टायर सेकंड का एग्ज़ाम है उसके लिए डेट्स मंथ नोटिफाई सून, यानी बाद में आपको बताया जाएगा। अभी पे स्केल देखें, एलडीसी और जेएसए पोस्ट के लिए 19,900 से 63,200 का। इसके अलावा डाटा एंट्री ऑपरेटर और यहाँ पे जो पोस्टें हैं लेवल चार में और लेवल पाँच में इसकी वेतन पच्चीस हज़ार पाँच सौ से इक्यासी हज़ार सौ रुपये रहेगा ग्रेड फर्स्ट के पोस्ट के लिए भी। इसके बाद यहाँ पर टेंटेटिव जो वैकेंसी है वो तीन हज़ार सात सौ बारह है, यहाँ पे लिखा गया है अप्रॉक्स, इसको आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। इसके बाद आप यहाँ से नीचे आते हैं तो आपको एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में भी जानकारी मिलेगी। एज आप यहाँ पे देख सकते हैं 18 से 27 साल यहाँ पे बताया गया है। इसके बाद आपको छूट मिलेगी एस सी एस टी के लिए पाँच, ओ बी सी के लिए तीन, पी डब्ल्यू बी डी में अनरिजर्व है दस साल, ओ बी सी है तेरह साल और एस सी एस टी है पंद्रह साल। इसके बाद यहाँ से और नीचे आते हैं, टोटल 87 यानी सतासी पेजों का पीडीएफ है, इसको डाउनलोड करके रीड करिएगा। और नीचे आते हैं तो आपको और भी ज़्यादा जानकारी देखने को मिलेंगी, जैसे क्वालिफिकेशन के बारे में, पोस्ट के बारे में, सिलेक्शन के बारे में यहाँ पर देख सकते हैं जो क्वालिफिकेशन है डाटा एंट्री ऑपरेटर और डीईओ ग्रेड ए के लिए ट्वेल्थ स्टैंडर्ड पास है, जे एलडीसी और जेएसए और साथ में डीईओ के लिए ट्वेल्थ स्टैंडर्ड पास ही है, यानी बारहवीं पास है, टेन प्लस टू, तो आप सभी इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। कैसे आवेदन करेंगे उसकी जानकारी भी यहाँ पर दी गई है। और आवेदन करने की जो अंतिम तिथि है वो बार-बार बताया जा रहा है कि सात मई तक आप लोग आवेदन कर पाएंगे, वो भी ग्यारह बजे से पहले तक। इसके अलावा भी कई सारी जानकारी है, इसको आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। उम्मीद करता हूँ वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ नेक्स्ट अपडेट में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।